हेलो फ्रेंट्स आपको स्वागत है केरियर लैब 247 यूट्यूब चैनल पे आज है 12 अप्रेल 2020 और आज हम लोग करेंट अफेर्स करने वाले हैं और इसे जो भी रिलेटेड फैक्ट्स होगा वो भी हम लोग डिसकस करेंगे फ्रेंट्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट कोस्चन है हाल ही में राष्ट्रिय सुरचित मात्रित दिवस कम मनाया गया है तो ये मनाया गया है 11 अप्रेल को राष्टी सुरचित मात्रित दिवस मनाया गया है तो इसका अंसर हो जाएगा D और इस दिवस को मनाया जाता है कस्तुर्वा गांधी की जैनती पर और इस दिवस को जो मनाने का जो मेन उद्देश है वो है गर्वती महिलाओं के स्वास्त की उचीत देखवाल करना और उससे परशब समंदी से जो भी रिलेटर चीज होगा या इन्फार्मेशन होगा उसका जगरुप्ता फहलाना तो 11 अप्रैल को राष्टि सुरच्छी मात्री तो दिवस मनाया जाता है नेक्स्ट है हाल ही में हिंदुस्तान यूनी लीवर ने कोवीद-19 का मुकाबला करने के लिए किसके साथ समझहौता किया है हिंदुस्तान यूनी लीवर ने यूनेशकों के स साथ ये समझाथाथ किया है तो इसका एंसर हो जाएगा एह कूभी दिन्हाइंटिं का मुकाबला करने के लिए इस एग्रिमेंट को करने का जो में परपस है वह अपनी नांचीन महामारी के खिलाफ नाग्रीकों को जागुरूप करना है जितने भी COVID-19 महामारे से पिडित लोग हैं उनको जागरूप किया जाएगा और उन्हें ससक्त बनाने के लिए जन संचार अभ्यान को शुरू किया जाएगा अब हम बात करते ही UNESCO की तो UNESCO का फुलफर्म क्या होता है इसका फुलफर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization इसका establishment कब हुआ था इसका establishment हुआ था चार नमंबर 1946 को और इसका headquarter है Paris France में और इसके जो भी बरतमान में डारेक्टर जनरल है उनका क्या नाम है उनका नाम है आंद्रे अजोले आंद्रे अजोले और जो UNICEF की जो भी काजिकारी नी दे सके वो है हेन्रीटा H4 क्या नाम है हेन्रीटा H4 नेक्स्ट है हाली में the art of her deal the untold story of मेलानिया ट्रंप नामक पुस्तक का लेखन किस ने किया है इस पुस्तक का लेखन मैरी जॉर्डन के द्वारा किया गया है तो इसका उसिंटन पोश्ट के लिए पुलिंजेर पुस्तकार से भी समानित किया गया है नेक्स्ट हाली में a desage ने कोवी द नाइंटिन से निपटने के लिए भारत अज चुलूंध कितने बिलियन डॉलर की मदद की घोषणा की है तो भारत को 2.2 बिलियन डॉलर की न हाईता का तो जिसके अंसर हो जाएगा इसका फुलफ़ाम होता Asian Development Bank और इसका establishment कब हुआ था? इसका establishment हुआ था 19 December 1966 को इसका headquarters कहां है? इसका headquarters है Manila, Philippines और इसमें जो सदस्यों की संख्या है वो है 68 68 और ADP के जो भी बरतमान में अध्यच है उनका क्या नाम है? उनका नाम है Matsugu Askawa नेक्स्ट है हाली में जैकी डूप्रीज का निधन हो गया है वे कौन थे? तो वो एक किर्केटर थे जिनका हाली में निधन हो गया तो इसका answer हो जाएगा D और ये दच्छीन अफरीका के पूर्व किर्केटर थे कहां के थे? दच्छीन अफरीका के जिनका हाली में निधन हो गया है नेच्ट है हाली में किस bank ने Digital Banking Platform DG Gen को लॉंच किया है तो इस platform को लॉंच किया गया है Genna Small Finance Bank के दुआरा तो इसका answer हो जागा B Genna Small Finance Bank ने इस Digital Banking Platform को लॉंच किया जिसका क्या नाम है इसका नाम है DG Gen अब ये DG Gen है क्या तो DG Gen एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके माध्यम से कोई भी ग्राहक डिटली रूप से कभी भी और कहीं भी बचत खाता या सावधी जामा खाता को खोल सकता है और किसी भी ग्राहको और किसी भी ग्राहको निउन्तम बैलेंस के बचत खाते पर 4.5% का ब्याज मिलेगा और जो फिस डिपॉजिट पर है वो 7.5% का ब्याज उनको मिलेगा अब हम बात करते हैं जन अस्मॉल फाइनस बैंक की तो इसका टैग लाइन क्या है तो इसका टैग लाइन है पैसे की कदर और जो इसके अभी बरतमान में MD&CEO है वो कौन है वो है अजय बंगल और बटमान में जो अजन स्मॉल फाइनेस बैंक के जो MD&CEO है उनका क्या नम है उनका नाम है अजय कंबल नेक्ष्ट है हाल ही में किस राजी सरकार ने डॉक्टरों और नर्सों का बेतन दोगना करने की घोशना की है तो इस घोशना को हर्याना रा सरकार के द्वारा किया गया है तो इसका अंसर हो जाएका D कोरोना के इलाज में जो भी लोग अभी जूटे हुए हैं उन सबी का बेतन दोगना करने का घोशना हर्याना सरकार के द्वारा किया गया है चाहे वो डॉक्टर हो गए नर्स हो गए या कोई स्टाफ हो गया या कर्मचारी हो गए इन सबों का जो बेतन है कोरोना बायरस के महामारी के खत्म होने तक इन सबों का बेतन को दोगना किया जाएगा अब हम बात करते हैं हर्याना की तो हर्याना के जो अभी बर्तमान मुख्य मंत्री हैं उनका नाम क्या है उनका नाम है मनुहर लाल खटर और जो हर्याना के भी बर्तमान राज्य पाल है वो है सत्यदेव नरायन आरे क्या नाम है सत्यदेव नरायन आरे नेक्स्ट है हाली में Flipcut ने Health Insurance शुरू करने के लिए किसके साथ साज़ेदारी की है तो Flipcut ने Health Insurance को सुरू करने के लिए दो के साज़ेदारी की है उसमें से पहला कौन है ICICI Lombard General Insurance Company Limited है और जो दूसरा है जिसके साथ साज़ेदारी की है उसका नाम है GoDigit General Insurance तो इसका अंसर हो जाएगा A और C दोनों यानि इसका अंसर हो जाएगा D और Flipcut जो कुरोना वायरस से लड़ने के लिए ऐसे दो नई Health Insurance Policy को सुरू किया है उसमें से जो पहला नाम है वो है COVID-19 Protection Cover और इसे ICICI Lombard द्वारा किया जाएगा सुरू और इस Policy के माध्यम से ग्राहक को तुरांत 25,000 रुपे का भुगतान योजना सुविधान दिया जाएगा और जो इसकी वार्सिक प्रीमियम कीमत होगी वो क्या होगी? वो होगी 169 रुपे और जो दूसरा Health Insurance है उसका क्या नाम है? उसका नाम है Digit Inlands Group Insurance और जिसे किसके दौरा किया जाएगा पेस? वो Digit Insurance दौरा पेस किया जाएगा और इसमें उभुगता को 511 रुपे का वार्सिक प्रीमियम पर एक लाक रुपे तक का अस्पताल में भरती होने का लाग प्राप मिलेगा नेक्स्ट है हाली में किस राज सरकार ने अपनी जेलो में फेस मास्क बनाने की योजना को सुरू किया है? इस योजना को सुरू किया गया है तमिलाडू सरकार के दौरा ते इसका अंसर हो जाएगा C तमिलाडू सरकार ने अपने जेलों के कैदियों के लिए फेस्क मस्ट बनाने का योजना को सुरू किया गया है अब हम बात करते हैं तमिलाडू की तो तमिलाडू के जो भी बरतमान मुख्य मंत्री हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है के पलानी स्वामी और तमिनाडू के जभी बर्तमान राज़ेपाल है उनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित नेफ्ट है हाली में कहा कोविद नाइंटीन समर्पित 24-7 हेल्फ चैनल लॉंच किया गया है तो ये शुरू किया गया है निको बार में तो इसका अंसर हो जाएगा A. निकोबार जिले में जितने भी अस्थानियों लोग हैं उनके लिए COVID-19 के लिए समर्पित करने के लिए निकोबार जिले में जितने भी अस्थानियों लोग हैं उनके लिए इस हेल्थ चैनल को शुरू किया गया है और यह जो चैनल है वो पेजी हो गया और निकोबारी में इन तीन भासों में ये चैनल उपलुबद होगा नेक्ष्ट है हाली में पदम स्री पुर्सकार से समानित सांती हीरा नन्चावला का निधन हो गया है वे तो वो एक गाईका थी जिनका हाली में निधन हो गया है तो इसका एंसर हो जाएगा डी उन्हें 2007 में पदम पुर्षकार से समानित किया गया था सांती हीरा नंचाबला के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी उसका क्या नाम है उसका नाम है बेगम अक्तर दस्टोरी ओफ म आई अम्मी और यह पुस्तक लिखा गया था सांती हीरा नंचाबला के द्वारा नेक्स्ट है हाली में बरिष्ट नागिकों की निग्रानी और कोविद 19 रोग की सिग्र पहचान करने में मदद करने के लिए लुए लॉंच किये गया एप का क्या नाम है तो उस आप का नाम है सेफ सिनियर्स क्या नाम है सेफ सिनियर्स तो इसका एंसर हो जाएका डी इस आप को मेंली रूप से बनाया गया है बुजुर्गों के लिए और इस आप के माध्यम से क्या होगा इस आप के माध्यम से बुजुर्गों में कोविद 19 महमारी का पता सुरवाती दोर में ही ल भारतिय फुटवाल्ट टिम का कितना रैंकिंग है तो भारतिय फुटवाल्ट टिम का जो रैंकिंग है वो है 108 मा है तो इसका एंसर हो जाएगा डी और इस रैंकिंग में बेल्जियम का है जो पहला अस्थान है और जो दूसरा अस्थान है वो फ्रांस का है और जो तीसरा अस सागित कर दिया गया है नेक्स्ट हाली में भारत बाईोटेक ने को के साथ करार किया है तो भारत बायोटेक ने को रो फ्लू वैक्सिन को तयार करने के लिए फ्लूजेन के साथ करार किया है तो इसका एंसर हो जाएगा इसका नाम है M2SR, इसके बेसपे से तयार किया जाएगा, और जो मरीजों को ये जो वैक्सिन दिया जाएगा, कोरो, फ्लू, वो नाक के थुरू दिया जाएगा, फ्रेंड्स मेरा आपको ये वीडियो कैसा लगा, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे लाइक करो, इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोग के भी सेयर करें, इस प्रेलीस्ट के लिंक पर आप क्लिक करके डेली कर इंटरफेर का वीडियो देख सकते हैं,